डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 7 March 2023 मंगलवार यानी कि ट्यूसडे के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य सा विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर हम अवश्य चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त सी नजर डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख के जाएगा। पंचांग इस तरह से है: तिथि पूर्णिमा, नक्षत्र पूर्व फाल्गुनी, योग धृति, कर्ण बाव और वार रहेगा मंगलवार, शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 6:41 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 6:25 PM पर। चंद्रमा सिंह में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पूर्व फाल्गुनी और सूर्य देवता कुंभ में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पूर्व भाद्रपद। विशेष योग ब्रह्म मुहूर्त 5:03 AM से 5:52 AM, Abhijit मुहूर्त 12:10 PM से 12:57 PM और अमृतकाल 7:22 PM से 9:07 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 3:29 PM से 4:57 PM और गुलिक काल 12:33 PM से 2:01 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार बजरंग बाण का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष, दिन शुभ है, धन के हिसाब से अच्छा दिन दिख रहा है, मेटलिस्टिक जीवन, भौतिक जीवन अच्छा दिख रहा है। जो विदेश जाने का प्रयास कर रहे थे उनके लिए कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है। कम्युनिकेशन गैप लेकिन हो सकता है, जल्दबाजी से बचें। जल्दबाजी के कारण किसी से झगड़ा, किसी से बहस आदि हो सकती है। दिन में भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। इन्वेस्टमेंट के लिए भी अच्छा दिन है। इच्छाएं जैसे जैसे दिन बढ़ता जाएगा इच्छाएं बढ़ती जाएंगी और वहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इच्छाओं पर थोड़ा सा आज काबू पाइएगा। करियर के हिसाब से अगर कुछ पता है, कुछ कर सकते हैं, कोई ऐसा काम मिलता है जो आप अच्छी तरह से कर सकते हैं तो स्टैंड लीजिएगा, बोलिएगा। ऐसा लग रहा है कि सही टाइम पर एक्सप्रेस नहीं कर पाते अपने मन की बातें या इंपॉर्टेंट बातें, और उसके कारण करियर में थोड़ा स्टेगनेशन आ गया है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। अगर आपका एनिमल प्रोडक्ट से जुड़ा कोई बिजनेस है तो लाभ होगा। लव लाइफ, थोड़ा जागिए, थोड़ा जानिए अपने पार्टनर के बारे में। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको नहीं बता रहे, शायद वो खुद एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप खुद जानने का प्रयास करेंगे, इस पर विचार कीजिएगा। वैवाहिक जीवन व्यर्थ की चिंताएं ज़्यादा रहेंगी। स्टूडेंट्स, एक अकेलेपन का एहसास तंग करेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में तीसरा भाव अत्यंत बली है, अचानक से यात्रा के योग बन सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को कोई भी लाल फूल अर्पण करने हैं। शुभ अंक है 3, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है 80%। टॉरस वृषभ, बहुत शुभ दिन दिख रहा है आज का, लेकिन वाणी पर बहुत कंट्रोल रखना है। आज वाणी के कारण दुश्मन भी बन सकते हैं, नकारात्मकता भी आ सकती है। धन अचानक से आ सकता है, लेकिन खर्चा भी आज थोड़ा बढ़ता हुआ दिख रहा है। जितना वाणी को संभाल कर उपयोग करेंगे उतना आज का आपका दिन अच्छा रहेगा। आपसे मैं यही कहूँगा, आज विश्वास किसी पे मत कीजिएगा, स्पेशली जहाँ पर पैसों की बात आती है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, अपनी मेंटल सेहत का ध्यान दीजिए फिजिकल सेहत के साथ साथ। एग्जॉशन दिख रहा है, ज़्यादा ही मेंटली एग्जॉस्टेड लग रहे हैं। जहाँ तक करियर की बात है, अपने कार्य से कार्य रखना है, ज़्यादा किसी के कार्य में दखलंदाजी नहीं करनी। बिजनेस थोड़ा रिलैक्स रहिएगा, जल्दबाजी में कुछ नहीं करना। लव लाइफ दिन तो ठीक है, लेकिन चेंजेस बहुत आ रहे हैं, उनको एक्सेप्ट करने का प्रयास कीजिए। चेंजेस आते ही हैं समय के साथ, हम एक्सेप्ट नहीं करते तो पीछे रह जाते हैं। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा समय है, अपनी लाइफ पार्टनर को एक्सेप्ट करना शुरू कर दीजिए, जैसे भी हैं अच्छे बुरे, कोई भी व्यक्ति पूरा अच्छा और पूरा बुरा नहीं होता, थोड़ा एक्सेप्टेंस ले आइए। स्टूडेंट्स अपने कम्युनिकेशन पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से दिन थोड़ा मेंटली प्रॉब्लम आपको दे सकता है, यानी कि एंग्जाइटी आदि तंग कर सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है दो, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। जेमिनाई अत्यंत शुभ दिन दिख रहा है। अगर पिछले कुछ दिनों से काम अटक रहे थे, नकारात्मकता छाई हुई थी, कंफ्यूजन हो रही थी, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन सब कुछ तंग कर रहा था, आज अचानक से आप बदलाव देखेंगे, सकारात्मक दिन दिख रहा है, कार्य बनेंगे, जीवन आगे बढ़ेगा। लेकिन इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, वहाँ पर गलत निर्णय आपका हो सकता है। आपसे मैं यही कहूँगा कि ज़्यादा अटैच मत रहिए लोगों से, वो आपको आगे चलकर नुकसान देगा। करियर, गुस्सा बहुत रहेगा, दिन अच्छा है, प्रोडक्टिव दिन है, गुस्सा बहुत रहेगा, कंट्रोल कीजिएगा। बिजनेस, ऐसा लग रहा है कि बहुत बंधनों में बंधे हुए हैं और कुछ गलतियां आपकी भी हैं। अपने आप को आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिए, वरना बिजनेस आज के समय में इतनी जल्दी बदलते हैं, ट्रेंड इतनी जल्दी बदलता है कि आप पकड़ भी नहीं पाएंगे चीज़ों को। तो थोड़ा बंधनों से निकलने का प्रयास कीजिए। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, आ, समझने का प्रयास कीजिए अपने पार्टनर को, जो चेंजेस उनमें आ रहे हैं, उनके व्यक्तित्व में आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं, इन सब चीज़ों को समझिएगा। वैवाहिक जीवन, ओवर थिंकिंग तंग कर रही है और थोड़ा सा डिस्ट्रैक्टेड भी आप शायद रह रहे हैं, इन सारी चीज़ों पर काम कीजिएगा। स्टूडेंट्स, अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पर काम कीजिए, रिटर्न हो, स्पोकन हो, दोनों पर काम करना है। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग तंग करेंगे और नींद ढंग से नहीं आएगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है, तो ओवरऑल तो दिन अच्छा ही जाएगा। उपाय यह है कि आपको हनुमान जी को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करके एक बार हनुमान जी की आरती करनी है। शुभ अंक है आठ, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। कैंसर, कर्क, दिन तो देखिए ठीक ठाक सा है। आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा अपने जीवन में लीडर बनने का प्रयास कीजिए। अभी फॉलो बहुत कर रहे हैं, अच्छे मौके इसके कारण हाथ से निकल जाते हैं। दिन अच्छा है, सकारात्मक दिन दिख रहा है। सेहत थोड़ी बहुत बिगड़ सकती है, उसका ध्यान दीजिएगा। कुछ बाहर का खाना पीना ज़्यादा आज अवॉइड कीजिएगा। बैलेंस लाने का प्रयास करना है आपको हर चीज़ में, फाइनेंसेस हो, प्रोफेशन हो, पर्सनल लाइफ हो, बैलेंस की बहुत कमी दिख रही है। यात्रा के योग अचानक से बन सकते हैं। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। आपसे ये कहूँगा कि जो दिन का अंतिम भाग होगा थोड़ा नकारात्मक है, यहाँ पर अपने ऊपर धैर्य रखिएगा, कुछ भी अलग मत कीजिएगा। करियर के हिसाब से प्रायोरिटी सेट नहीं है, क्या करना है, किस चीज़ पर फोकस करना है, बहुत अनक्लैरिटी रहेगी आज। बिजनेस के हिसाब से कुछ नई शुरुआत करने के लिए दिन बहुत अच्छा है, वैसे भी दिन लाभकारी दिख रहा है। लव लाइफ बहुत अच्छा दिन है, इंटीमेसी रहेगी, कंपेटेबिलिटी रहेगी। वैवाहिक जीवन एक दूसरे को समझने के लिए बहुत अच्छा दिन है। कभी कभी होता है कि हम आज समझना चाहते ही नहीं हैं, समझ पाने की तो दूर की बात है, पहले चाहते ही नहीं है, लेकिन आज का दिन है कि हम समझ पाएंगे, आप दोनों एक दूसरे को समझ पाएंगे। समय अच्छा व्यतीत कीजिएगा, बहुत सकारात्मक दिन है। स्टूडेंट्स, ओवर कॉन्फिडेंस आ रहा है, इस पर काबू पाइएगा। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स और रक्त विकार तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो हाँ दिन थोड़ा सा नकारात्मक सेहत के हिसाब से, खर्चे भी थोड़े आज बढ़ेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान बाहुक का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत पैंसठ प्रतिशत। लियो सिंह, बहुत अच्छा दिन है, आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे, कुछ प्राप्त करने का दिन है, सरकारी कार्य पूरे हो सकते हैं, सकारात्मकता पूरे व्यक्तित्व में रहेगी और आसपास ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी। आज अटेंशन रहेगी आपके ऊपर, एक आकर्षण रहेगा आपके पूरे व्यक्तित्व में। इन्वेस्टमेंट लेकिन मत कीजिएगा, इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी लेकिन इन्वेस्टमेंट से उसको दूर रखिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा सेंसिटिवनेस और इमोशनल ज़्यादा आप चीज़ों का उपयोग कर रहे हैं कार्य क्षेत्र में, ये नहीं होना चाहिए। बिजनेस के हिसाब से लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, स्पेशली अगर पार्टनरशिप का बिजनेस है। इवन अगर आप क्लाइंट से खुद हैंडल करते हैं, क्लाइंट्स को खुद हैंडल करते हैं, थोड़ा सा वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। करियर लव लाइफ के हिसाब से आज का समय एक दूसरे के साथ बैठने का है और गलतियां मत गिनाइएगा, लेकिन साथ में बातचीत कीजिएगा कि कहाँ पे कमियां आ रही हैं। गलतियां पॉइंट आउट करना एक दूसरे की तो सबसे आसान चीज़ है, मुश्किल चीज़ ये होती है कि हाँ कमियां डिस्कस करना और उन पर काम करना। आज का दिन उसी के लिए है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, थोड़ी अनिश्चितता, इनसिक्योरिटीज़ रहेंगी। स्टूडेंट्स होम सिक बहुत फील करेंगे, स्पेशली जो आ, घर से बाहर रहते हैं। और वैसे भी स्टूडेंट्स को आज थोड़ा सा असहाय आप महसूस करेंगे, आपको ये लगेगा कि चीज़ें आपके हिसाब से नहीं जा रही। आ, सेहत के हिसाब से कोई हृदय संबंधित रोग है, बहुत दिक्कत हो सकती है, चेस्ट की प्रॉब्लम भी तंग करेगी। आ, सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है, तो ओवरऑल दिन कुछ ना कुछ लाभकारी आपके लिए होगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है और उनको कोई भी सफ़ेद फूल अर्पण करने हैं। शुभ अंक है पाँच, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। कन्या, दिन ठीक रहेगा लेकिन ईगो, इमोशंस, भावनाएं सब कुछ बहुत ज़्यादा रहेंगी, तो अपने भावनात्मक जीवन में थोड़ा सा बैलेंस लाने का प्रयास कीजिएगा। भावनाओं में बह सकते हैं आज, बहुत इन्फ्लुएंस भी किसी से हो जाएंगे, इन सब चीज़ों पर थोड़ा ध्यान रखिएगा। वैसे भी कन्या राशि के लोग इन्फ्लुएंस बहुत आराम से हो जाते हैं लोगों से, तो इन सब चीज़ों पर आपको आज कंट्रोल करना है, धैर्य बना के रखना है, इच्छाओं पर भी थोड़ा कंट्रोल करना है।
इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट समझने का प्रयास कीजिएगा। आज ऐसा दिन है कि आपको, आप नकारात्मक लोगों के साथ रहेंगे तो एकदम आपकी ऊर्जा वैसी हो जाएगी, और इसका वाइजा वर्सा भी है कि सकारात्मक के साथ रहेंगे तो ऊर्जा एकदम आपको इन्फ्लुएंस करेगी। तो आज अपनी संगत पर बहुत ध्यान दीजिएगा। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, किसी क्रिएटिव फील्ड में है, बहुत शुभ दिन है। बिजनेस, अगर पूजा पाठ से जुड़ा कुछ आपका बिजनेस है तो लाभ होगा। लव लाइफ, इनसिक्योरिटीज़ बहुत आ रही हैं और ऐसी चीज़ों पे आ रही है जिन पर नहीं आनी चाहिए। इन सब चीज़ों पर आपको ही प्रयास करने पड़ेंगे, अपनी साइड से कीजिएगा, चीज़ें ठीक हो सकती हैं। वैवाहिक जीवन, विश्वास की कमी बहुत दिख रही है और छोटी-छोटी चीज़ों पर यह हो रहा है। इन सब चीज़ों को बैठकर सुलझा लीजिएगा, अपनी साइड से एफर्ट डालिएगा, आने वाले टाइम में ठीक हो सकती हैं चीज़ें। स्टूडेंट्स, पेशेंस बहुत चाहिए, आपके अंदर थोड़ा धैर्य की कमी आजकल हो रही है, इस पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से वाटर रिटेंशन और कफ रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है तो ठीक है, ओवरऑल दिन अच्छा ही जाएगा, प्रोडक्टिव जाएगा। उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है वन, कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तुला, लिब्रा, दिन देखिए ठीक ठाक है आपका। बस एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा अपने इमोशंस पर बैलेंस रखिएगा, क्योंकि वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन दिन तो आपका बहुत अच्छा दिख रहा है। अम, मन में जो भी चल रहा है ना, उसको कभी-कभी सब कुछ भूल कर एक नई शुरुआत करनी पड़ती है। ये चल रहा है, वो चल रहा है, उसने ये कह दिया, उसने वो कह दिया, उसने धोखा दे दिया, वो तो होता रहता है। ये जीवन हम जब जी रहे हैं तो यहाँ पे अच्छे लोग, बुरे लोग, अच्छे एक्सपीरियंस, बुरे एक्सपीरियंस, सब कुछ होता रहता है। लेकिन इस समय वो क्लटर इतना हो गया आपके माइंड में कि आप उसको निकाल नहीं पा रहे, उससे आगे नहीं बढ़ पा रहे। तो आज का समय है उन सब चीज़ों को भूल कर आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। आप देखेंगे कि ऊर्जा एकदम सकारात्मक आपकी हो जाएगी। कभी-कभी एक फ्रेश स्टार्ट जीवन में चाहिए होती है। आज का दिन आपका वैसा ही दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट की जहाँ तक बात है, आ, कर सकते हैं। थोड़ा कंटेंटमेंट भी ले आइए अपने लाइफ में, बहुत अच्छा रहेगा। करियर, बहुत शुभ दिन है, भाग्य का साथ मिलेगा कार्यक्षेत्र में। बिजनेस, अगर टेक्नोलॉजी से संबंधित कोई काम है, लिक्विड से संबंधित, केमिकल से संबंधित स्पेशली कोई काम है, बहुत अच्छा दिन रहेगा। लव लाइफ, एक दूसरे के बारे में जानना छोड़ दिया है। समय के साथ हम सब चेंज होते हैं, लेकिन वो जो इंटरेस्ट लेवल आपका होता था पहले, अब वो थोड़ा खत्म हो गया। इस पर काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन, स्टेबिलिटी दिख रही है, अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स बहुत बंधन में फील करेंगे, आपको लगेगा आप अपने हिसाब से कुछ भी नहीं कर पा रहे। सेहत के हिसाब से गले के रोग, अगर थायराइड की प्रॉब्लम है, दिक्कत बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बली है तो दिन ओवरऑल तो बहुत अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। स्कॉर्पियो, वृश्चिक, ओवर थिंकिंग, ओवर एनालाइजिंग दोनों ही बहुत ज़्यादा होंगी। अपने मस्तिष्क पर कंट्रोल कीजिएगा, जल्दबाजी से तो पूरा बचना है। आज एकदम ही नेगेटिव चीज़ों में चले जाएंगे, सब कुछ आसपास सही चल रहा होगा लेकिन मन कहीं और होगा, आप कहीं और होंगे। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों पर काम कीजिएगा। ओवर थिंकिंग से जैसा मैं कह रहा हूँ पूरा बचना है, और व्यर्थ के खर्चे भी आज बढ़ सकते हैं। अपने पॉकेट पर भी थोड़ा सा हाथ टाइट रख कर चलिएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, मत कीजिएगा, अच्छा दिन नहीं है। आप आपके जीवन में जो भी इमोशंस है ना, बहुत इस टाइम एक्सट्रीम में हो रहे हैं। गुस्सा है एक्सट्रीम में, प्यार है एक्सट्रीम में, जेलसी एक्सट्रीम में, और जब ऐसा होता है ना तो जीवन में बहुत इम्बैलेंस आ जाता है। वैसा ही आपके साथ दिख रहा है। इन सब चीज़ों पर काम करने का प्रयास करना है। थोड़ा मेडिटेट कीजिएगा, पूजा पाठ कीजिएगा, कुछ भी ऐसा कीजिएगा जो आपको ईश्वरीय तत्व से जोड़ता है। आप खुद देखेंगे जीवन में सकारात्मकता आने लग जाएगी। जहाँ तक करियर की बात है, यहाँ पे दिन अच्छा दिख रहा है। कुछ भी चल रहा हो पर्सनल लाइफ में, उसका प्रभाव आप कार्य क्षेत्र में नहीं आने देंगे। बिजनेस बहुत अच्छे आइडियाज़ का दिन है, लेकिन जैसा मैंने कहा दिन थोड़ा सा मानसिक रूप से परेशान आपको करेगा, तो कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। लव लाइफ, यहाँ पे झगड़े हो सकते हैं, झगड़े वाला दिन है। वैवाहिक जीवन, बहुत सारी चीज़ें अनक्लियर हैं और ना ही आप एफर्ट दे रहे हैं उनके बारे में आंसर देने के लिए, ना ही ये आपके पार्टनर के द्वारा हो रहा है। बैठकर बातचीत कीजिएगा, जो समझ नहीं आ रहा, जो कन्फ्यूजन है दोनों के बीच में, उनको क्लियर कर लीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन है। कोई आपका एग्जाम वगैरह पड़ता है, अच्छा करेंगे। सेहत, पेट के रोग, एसिडिटी आदि बहुत तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो बता रहा है दिन थोड़ा अनिश्चितता लेकर आपके लिए अवश्य आएगा। उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण का एक बार पाठ करना है। बजरंग बली को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, दिन आपका ठीक ठाक है, गुस्सा थोड़ा ज़्यादा रहेगा। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने जीवन को आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिए। आप लोगों से ज़्यादा इन्फ्लुएंस मत होइए कि उसने ये कह दिया, उसने वो कह दिया, इन चीज़ों से निकलना पड़ेगा। थोड़ा भावनात्मक अवश्य रहेंगे, इसलिए आज लोगों की बातों को ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा। कुछ कार्य पूरे हो सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग कीजिए जो आपकल आज आजकल आप थोड़ा सा कम कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा, लोगों से इन्फ्लुएंस ज़्यादा हो रहे हैं, लोगों की बातों पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। करियर के हिसाब से दिन बहुत अच्छा है। अगर आप नेचुरल प्रोडक्ट से जुड़ा या फिर एग्रीकल्चर फील्ड में है या फिर हेल्थ केयर फील्ड में है, दिन अच्छा जाएगा। बिजनेस चेंजेस लाने पड़ेंगे, आपको भी पता है, उनको इम्प्लीमेंट करने का प्रयास कीजिए, छोटे छोटे चेंजेस पर काम कीजिए। लव लाइफ थोड़ा सा उदास करने वाला दिन रहेगा, आपके हिसाब से चीज़ें शायद नहीं जा रही, वो थोड़ा उदास करेंगी। वैवाहिक जीवन, आ, <clears throat> अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ मत कीजिए, जो कि शायद आप कर रहे हैं आजकल। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन है, ओवरऑल बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर और एंग्जाइटी, सर्वाष्टक में आपका आ, <clears throat> सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो ओवरऑल दिन ठीक सा रहेगा, बैलेंस दिन रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कैप्रिकॉन मकर, थोड़ा गुस्सा और फ्रस्ट्रेशन ज़्यादा रहेगा, ओवर थिंकिंग, व्यर्थ की चिंताएं भी ज़्यादा दिख रही हैं। आज का दिन धैर्यपूर्ण आपको बिताना है। तबीयत खराब हो सकती है, थोड़े बहुत एक्सीडेंट के योग भी हैं, इन सब चीज़ों पर काम कीजिएगा। जीवन की सकारात्मक चीज़ों पर विचार आज ज़्यादा कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट आ, कर सकते हैं, बहुत बड़ा अमाउंट मत कीजिएगा। आज जल्दबाजी से बिल्कुल बचना है, जल्दबाजी आपके लिए बहुत घातक हो सकती है। आज करियर के हिसाब से दिन ठीक ठाक सा है, ओवर थिंकिंग से बचना है और ज़्यादा किसी के कार्य में इन्वॉल्व नहीं होना। जहाँ तक बिजनेस की बात है, अगर कुछ मौके हाथ से निकल गए थे वापस आ सकते हैं। लव लाइफ, अपनी थिंकिंग में चेंज लाइए, बहुत चीज़ें बदल जाएंगी। वैवाहिक जीवन थोड़ा इमोशनल दिन ज़्यादा रहेगा, तो अपने भावनाओं पर कंट्रोल कीजिएगा, भावनाओं में बहकर कुछ मत बोलिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, क्रिएटिव दिन दिख रहा है, अपनी क्रिएटिविटी का उपयोग कीजिएगा। सेहत के हिसाब से गले के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, दिन थोड़ा ओवर थिंकिंग आपके लिए लेकर आएगा, व्यर्थ की चिंताएं बल्कि ज़्यादा बढ़ेंगी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका छः, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत पैंसठ प्रतिशत। एक्वेरियस, दिन ठीक ठाक सा दिख रहा है, कुछ इच्छाएं पूरी हो सकती हैं, दिन सकारात्मक है। आ, किसी की बातों को ज़्यादा महत्व मत दीजिएगा, कोई अगर व्यंग्यात्मक कुछ बोलता है, कड़वा कुछ बोलता है, उसके कारण अपना मूड खराब नहीं करना। आज का दिन प्रोडक्टिव है, क्रिएटिव है, उसका उपयोग कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। दिन बहुत सकारात्मक दिख रहा है, कोई अच्छी न्यूज़ आपके लिए, आपके घर वालों के लिए आ सकती है। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक दिख रहा है। आ, अपने मैनेजमेंट के साथ संबंधों पर काम कीजिएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आ गई थी तो अपने बॉसेस के साथ भी कोई प्रॉब्लम आ गई तो चीज़ें ठीक हो सकती हैं आज। जहाँ तक बिजनेस की बात है, इमोशनल डिसीजन कोई ले सकते हैं आज, तो कोई भी बड़ा निर्णय इमोशंस के बहाव में मत लीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, दिन ठीक है, आकर्षण बना रहेगा। वैवाहिक जीवन, अपने नीड्स पर और अपने पार्टनर की नीड्स पर थोड़ा काम कीजिए, इनको नेग्लेक्ट मत कीजिए, किसी भी तरह की नीड्स हो। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, सकारात्मक दिन है, कोई एग्जाम आदि है अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से गले के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो दिन ओवरऑल बहुत सकारात्मक जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। आइसिस मीन, दिन आपका ठीक ठाक सा दिख रहा है। बस एक ही चीज़ कहूँगा कि विश्वास किसी पे मत कीजिए, अपने ऊपर डिपेंडेंट होना शुरू हो जाइए, वरना आगे चलकर धोखा मिलेगा। शॉर्टकट्स मत लीजिए, ये नुकसान देगा। कुछ नई शुरुआत करने के लिए दिन अच्छा है और आ, कोई चैलेंज भी आ जाता है तो उसको बहुत अच्छी तरह से एक्सेप्ट कर पाएंगे। तो ओवरऑल दिन अच्छा है, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, सकारात्मकता दिख रही है। आ, करियर के हिसाब से बहुत शुभ दिन है। जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे, कुछ अच्छा हो सकता है। बिजनेस, यहाँ पे भी दिन अच्छा ही दिख रहा है, लेकिन थोड़ा सा जल्दबाजी से बचिएगा और कड़वे शब्दों से बचिएगा। लव लाइफ बहुत शुभ दिन है, इमोशनल हैप्पीनेस रहेगी, अच्छा दिन है। वैवाहिक जीवन, और यहाँ पे भी दिन ठीक ही दिख रहा है, लेकिन कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, स्पेशली अपने लाइफ पार्टनर से बिना पूछे तो बिल्कुल मत लीजिएगा आज। स्टूडेंट्स, आपका जो पाथ है, आपका जो रास्ता है, थोड़ा भ्रमित सा हो गया है, किसी बड़े से बात कीजिएगा। सेहत के हिसाब से थायराइड है, गले की प्रॉब्लम है, पेट की प्रॉब्लम, ये सब दिक्कत देंगी। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, तो ओवरऑल दिन ठीक जाएगा। थोड़े इमोशनल हेल्थ पर भी काम कीजिएगा। उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है वन, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत। तो ये था 7 मार्च का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।